हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं MuDita और आप सबका स्वागत है MuDita IAS WaRriors पर। class 9th की वर्कशीट नंबर 27 सॉल्व करने वाले हैं हम। और बेटा ये वर्कशीट फोर्थ ऑफ September 2020 की है, यानी 4 तारीख की ये वर्कशीट है जो आपको करनी है। आपको पता है जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैं आपको विद एक्सप्लेनेशन देती हूँ, यानी क्वेश्चन को भी समझाती हूँ, आंसर को भी समझाती हूँ और वो आपको रिटर्न में हम दे भी देते हैं, प्रोवाइड करवा देते हैं वीडियो के एंड में। बट जो टॉपिक है वो भी समझाना मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके चैप्टर का पार्ट है, आपके सिलेबस का पार्ट है, इसलिए मैं इसको एक्सप्लेन भी करूँगी। तो आपको पता है कि the fundamental unit of life हम पढ़ रहे थे, ठीक है बेटा, और उसमें भी आज हम पढ़ने वाले हैं cell devision. तो आप पहले अपने आप को कांग्रेस करिए, कॉन्ग्रेचुलेशन करिए, क्योंकि ये जो टॉपिक है पहले नहीं पढ़ाया जाता था और अब आपको पढ़ाया जा रहा है। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये टॉपिक। जो बच्चे science लेते हैं ना वो बायोलॉजी में पढ़ते हैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, लेकिन आपको class 9th में पढ़ाया जा रहा है। तो आई एम ग्लैड कि आपको ये टॉपिक इंक्लूड किया गया है आपके सिलेबस में। तो देखिए जो हमारे ज्ञान भैया हैं वो क्वेश्चन करेंगे और जिज्ञासा दीदी आंसर करेंगी। तो आप जानते हैं ज्ञान भैया बहुत अच्छे हैं, जिज्ञासा दीदी भी बहुत अच्छी हैं और आप सारे भी बहुत अच्छे हैं, जिनसे मैंने क्वेश्चन पूछा था कि आप लोग क्या बनना चाहते हैं, कौन सी स्ट्रीम लेना चाहते हैं। तो मेरे को बहुत खुशी हुई, बहुत सारे बच्चों ने बताया कि वो क्या-क्या बनना चाहते हैं। दैट मीन आप लोग अपना एम रखते हैं। तो आज आपको फिर से एक इंटरेस्टिंग टास्क मिलेगा वीडियो के एंड में। देखिए जिज्ञासा दीदी, how does organism grow in size and wound get require, get repaired. तो ये आज ज्ञान क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि जिज्ञासा दीदी ऑर्गेनिज्म अपने साइज में कैसे बढ़ते हैं। आपको पता है कि आपने सेल के बारे में पढ़ लिया, इतनी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिज्म है, चाहे हम हैं, चाहे एनिमल्स हैं, चाहे प्लांट्स हैं, वो ग्रो कैसे करते हैं, बढ़ते कैसे हैं और उनके जो घाव होते हैं वो ठीक कैसे हो जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा आपको चोट लगी हाथ में, कहीं पे चोट लग गई, उसके ऊपर बैंडेज हो जाता है, नेचुरली बैंडेज हो जाता है, कोटिंग सी हो जाती है, ब्लैक ब्लैक हो जाता है, उसके बाद वो ठीक भी हो जाता है। कई बार ऐसे गिर गए खेलते कूदते चोट लग गई और ठीक भी हो जाता है। तो कैसे ठीक हो जाता है, आपने सोचा है कैसे ठीक होता है? तो उसके बारे में आज हम जानने वाले हैं। That's called a cell devision. तो अब जिज्ञासा दीदी आंसर कर रही हैं, ज्ञान, all multicellular organism grow in size by cell division process. Simple सा जवाब दे रही हैं कि जितने भी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं वो ग्रो होते हैं साइज में कैसे, cell devision के द्वारा। अब आप बोलेंगे मैम cell devision क्या होता है, मल्टी सेलुलर क्या होता है। बहुत सारे बच्चों को पता होती है चीज़ें और बहुत सारे बच्चे होते हैं जो नई टर्म्स इंट्रोड्यूस होती है उन्हें नहीं पता होता। जैसे मल्टी सेलुलर मतलब होता है वो ऑर्गेनिज्म जो मल्टीपल सेल से बने हुए हैं। दो टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर, मल्टी सेलुलर। यूनिसेलुलर मतलब जो सिंगल सेल से बने हैं, मल्टी सेलुलर जो बहुत सारे सेल से बने हैं, जैसे we are the multi cellular, cat, dog, जितने भी आपको दिख रहे हैं ऑर्गेनिज्म सब मल्टी सेलुलर हैं।
तो कह रही है कि क्या होता है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म साइज में होते हैं किससे द्वारा, cell devision के द्वारा, यानी सेल जो होता है वो टूटता है। The process by which cell divides into two or more cells is called cell division. वो प्रोसेस जिससे कोई सेल दो या दो से ज़्यादा सेल में ब्रेक हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं हम, cell devision कहते हैं। ये आपका सेल है, ठीक है, ये किसी प्रोसेस से ब्रेक हुआ और अब इसमें दो सेल बन गए, ठीक है, आइडेंटिकल दो सेल बन गए, तो इसको हम क्या कहते हैं, cell devision कहते हैं, ठीक है। Which, uh, which undergo division is called mother cell. जिस सेल में ये प्रोसेस होता है उसको मदर सेल कहते हैं। As a result new cell produce are called daughter cell. For example मैं सिख-, uh, समझाती हूँ आपको कि ये सेल है, ठीक है, इसके अंदर cell devision का प्रोसेस स्टार्ट हुआ धीरे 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 धीरे, और इसके बाद अब ये टूट के नया सेल बना दिया। तो जहाँ पे ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ इसको कहेंगे मदर सेल, और जो न्यू बनेगा इसको क्या कहेंगे हम बेटा, डॉटर सेल कहेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे वो एक्सप्लेन कर रही हैं कि मदर सेल और डॉटर सेल के बाद कि as a result new cell produce ये डॉटर सेल होगा, therefore all multi cellular organism grow in size. और इसी की वजह से जितने भी मल्टीपल ऑर्गेनिज्म होते हैं यानी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अपने साइज में बढ़ते हैं, क्योंकि उनके सेल क्या है, डिवाइड होते रहते हैं। आपके और हमारे सेल डिवाइड हो रहे हैं, आपको पता भी नहीं, आप सो रहे हैं, खा रहे हैं, चल रहे हैं, आपकी बॉडी में कितनी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं हम खुद नहीं जानते, ठीक है। इसके अलावा क्या करते हैं, develop and replace dead cell. इसके अलावा क्या होता है, आपके बॉडी के कुछ पुराने सेल होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं, फिर उनको रिप्लेस किया जाता है, नए सेल बनते हैं, पुराने सेल का रिपेयरमेंट। तो ये सारी प्रोसेस होती रहती है किसके द्वारा, cell devision के द्वारा। इवन द वाउंड और टिश्यू गेट रिपेयर्ड, और इवन जो हमें चोट लगती है और घाव होते हैं वो भी इसी के द्वारा भरते हैं, जो ये cell devision का प्रोसेस होता है। इसके बाद gametes are produced by this process cell division. Gametes भी प्रोड्यूस होते हैं cell devision से ही। अब आप बोलेंगे कि गैमेट्स क्या होते हैं, ये एक नया टर्म आ गया है, इसी को मैं बोल रही थी कि जो ये नया टर्म आया है ये आपकी क्लास में अभी नहीं इंट्रोड्यूस किया जाता था, थोड़ा टेंथ में आप पढ़ते हैं, बाकी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है। तो गैमेट्स होता है यानी रिप्रोडक्टिव सेल, ठीक है, रिप्रोडक्टिव सेल यानी जो प्रजनन के लिए सेल होते हैं उन्हें हम गैमेट्स कहते हैं, जो मेल और फीमेल दोनों में अलग-अलग सेल होते हैं। तो गैमेट सेल जो बनते हैं वो भी cell devision के द्वारा ही बनाए जाते हैं, यानी बनते हैं अपने आप, नेचुरल प्रोसेस है। Cell division is of two type. Cell division जो है ये दो तरीके का होता है, एक होता है mitosis cell division and second one is माइसो, Meiosis, mitosis and meiosis cell division. जब आप इलेवेंथ में science लेंगे, बायोलॉजी लेंगे, आपको डॉक्टर बनना है, science साइड से पढ़ाई करना है, तो आप इन दोनों टॉपिक पे पूरा, इन दोनों टॉपिक पे एक एक बुक पढ़ेंगे, ठीक है। मियोसिस और माइटोसिस क्या होता है, तो देखिए माइटोसिस cell devision क्या होता है, इन विच जो माइटोसिस होगा, in this process a mother cell is divide into two identical daughter cell. इसमें क्या होता है कि जो ये मदर सेल है ये दो सेल में ब्रेक होगा और दोनों ही कैसे होंगे, आइडेंटिकल होंगे, मतलब इसकी समझ लीजिए फोटोकॉपी होंगे, ठीक है, इसके जैसे ही, जैसे आप कॉपी कराते हो ना वैसे होंगे। तो ये मदर सेल है और दो डॉटर सेल बन जाएँगे, एक सेल ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। The number of chromosome in daughter cell and and mother cell remain unchange. तो जो नंबर रहेगा मदर सेल और डॉटर सेल का वो चेंज नहीं होगा, सेम रहेगा। This type of cell division take place most of the cell. और हमारी बॉडी में जो most of the cell division होता है उसमें यही प्रोसेस होता है, कौन सा, माइटोसिस। और ये इसी यही रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, ग्रोथ के लिए और रिपेयर के लिए। मतलब जो सेल की रिपेयरमेंट होती है, बॉडी की ग्रोथ होती है, और आपके आँख, नाक, कान, मुँह, यहाँ पे जो cell devision प्रोसेस होती है उन सब में क्या होता है, माइटोसिस होता है, ठीक है। तो नॉर्मल में जो हमारी बॉडी में ग्रोथ है और ये सारा रिपेयर का काम होता है माइटोसिस के थ्रू होता है। अब आ जाते हैं meiosis. Meiosis is quite interesting. Meiosis, this type of cell division take place only in specific cell reproductive organ और टिश्यू। ये cell devision केवल और केवल स्पेसिफिक, स्पेसिफिक सेल या टिश्यू में होता है, जो क्या है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यानी जो हमारे रिप्रोडक्टिव सेल या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं मेल और फीमेल के, उसमें ही ये होता है cell division. Gametes are formed by this process, और इस प्रोसेस के द्वारा गैमेट्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। गैमेट्स यानी कि मेल और फीमेल सेल, यानी कि मेल में होते हैं स्पर्म्स एंड फीमेल में होते हैं एग या ओवा, ओ वी ए ओवा कहते हैं, दैट्स अ गैमेट्स, ठीक है। This process, in this process specific mother cell undergo, undergo two consecutive division. इसमें क्या होता है, जो मदर सेल होता है उसमें टू कंसेक्यूटिव डिवीजन होते हैं, यानी दो बार डिवीजन होते हैं। Finally produce four daughter cell, और इसमें चार डॉटर सेल प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। The daughter cell produce in this process have half number of chromosome in compare with their mother cell. और इसमें क्या होगा, जो मदर सेल में जितने क्रोमोसोम थे उसके हाफ हो जाएँगे। अगर इसमें चार थे तो डॉटर में कितने बनेंगे, टू क्रोमोसोम बनेंगे। ये दैट्स अ एग्जाम्पल। दो चीज आप समझ गए, एक था माइटोसिस, माइटोसिस के माइटोसिस बाकी जो आपके सेल ऑर्गन है इसमें होता है, रिपेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो आपके बॉडी के घाव चोट भरते हैं इसके लिए।
मियोसिस ये स्पेसिफिक सेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है, वहाँ पे ही ये cell devision होता है। और इसमें क्या होता है, इसमें हमारे जो क्रोमोसोम हैं मदर सेल से हाफ हो जाते हैं, मदर सेल से हाफ हो जाते हैं और चार डॉटर सेल प्रोड्यूस होते हैं। तो ये हो गया माइटोसिस एंड मियोसिस, ठीक है। टेंथ में थोड़ा सा इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल में पढ़ाया जाता है। अब देखिए आपको डायग्राम से भी समझाने की कोशिश की है माइटोसिस और मियोसिस। देखिए माइटोसिस में क्या होगा, ये आपका सेल है, मदर सेल है, ठीक है, जो सेल जिसके अंदर डिवीजन स्टार्ट हुआ, ये आपके क्रोमोसोम है। हमने पढ़ा था क्रोमोसोम, आपको याद होगा, थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि आपने क्वेश्चन किया था कि हमारी बॉडी में 46 क्रोमोसोम होते हैं या 23 पेयर होते हैं। 23 पेयर का मतलब जोड़े में होते हैं। उस वक्त मैंने आपको इस तरीके से बना के दिखाया था कि बेटा जोड़े में होते हैं ये, तो जोड़े में होते हैं, इसलिए अगर या तो 23 बोलोगे तो पेयर बोलोगे और 46 बोलोगे तो नंबर में बोलोगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से इसका डायग्राम होता है मदर सेल का। फिर ये क्रोमोसोम आपको दिखाए हुए हैं। इसके बाद इसमें ये डिवीज़न स्टार्ट होगा। इसके बाद ये इस तरीके से यहाँ पे ऐसे फैल जाएगा, फिर बीच में से ब्रेक हो जाता है और ये आइडेंटिकल सेल बन जाते हैं। यानी एक सेल था, यहाँ से दो सेल बन गए, वन था टू बन गए। और क्या हुआ, जो नंबर था क्रोमोसोम का वो सेम रहेगा। देखिए यहाँ पे भी क्रोमोसोम और यहाँ पे भी क्रोमोसोम का जो नंबर है वो सेम रहेगा। तो ये हो गया माइटोसिस। अब चलते हैं मियोसिस की तरफ। मियोसिस में देखिए ये आपका मदर सेल है, ठीक है। इसके इसमें देखिए आप पेयर में क्रोमोसोम है, जो क्रोमोसोम है जोड़े में है। इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे ये एक स्टेप होगा। पहले स्टेप में क्या होगा, ये ब्रेक होंगे, दो पार्ट्स में बनेंगे। फिर यहाँ पे दो पार्ट में दो सेल हो जाएंगे, दोनों के अपने अपने दो दो पेयर होंगे और यहाँ से चार डॉटर सेल बनेंगे। और इसमें क्या होगा, जो क्रोमोसोम है वो हाफ हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे चार क्रोमोसोम आपको दिखाया, यहाँ पे कितने हो गए, दो दो, सब में दो दो हो गए। तो यहाँ पे जितने थे मदर में, डॉटर में उसके हाफ हो जाते हैं। तो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है बेटा क्या, मियोसिस। और एक और कॉन्सेप्ट है जो आपको टेंथ में पढ़ाया जाता है, मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ। जो क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है, वो क्रोमोसोम एक्स और वाई की फॉर्मेट में होते हैं और उसी से ये डिसाइड होता है कि जो बेबी होगा वो मेल होगा या फीमेल होगा। क्लास टेंथ में बायोलॉजी में पढ़ाया जाता है, बहुत इंटरेस्टिंग होता है। चलिए अभी छोड़िए, टेंथ में ही पढ़ना आप लोग। इसके बाद आपसे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, ये आपके क्वेश्चन है। What is the importance of cell division in organism, first question है। सेकंड क्वेश्चन है where does meiosis cell division take place, कहाँ पे होता है भाई मियोसिस और उसके डॉटर सेल में क्या होता है, क्या बनता है। इसके बाद आपसे पूछा है कि ह्यूमन सेल में 46 क्रोमोसोम होते हैं, what will be the number chromosome in the daughter cell, daughter cell में कितने होंगे, ठीक है। इसके बाद आपसे what is cell division, cell division की आपसे डेफिनेशन पूछी है। चलिए अब हम क्वेश्चन आंसर को डिस्कस कर लेते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा था कि what is the importance of cell division in organism. Organism में cell devision की क्या इंपॉर्टेंस है, तो आप लिखेंगे all multicellular organism grow in size, develop and replace dead cell by cell division. जो सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं वो साइज में बड़े होते हैं, डेवलप होते हैं, रिप्लेस करते हैं डेड सेल को किसके द्वारा, cell devision के द्वारा। इवन द वाउंड और tissue get repaired by the cell division. तो घाव और जो जितने भी तरह के होते हैं सब भरते भी किसके द्वारा है, cell devision से। Gametes are also produce by this process, और गैमेट भी इसी प्रोसेस से प्रोड्यूस होते हैं। तो that's are your first question answer. Screenshot ले सकते हैं आप रेफरेंस के लिए, आंसर नोट डाउन करने के लिए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है where does meiosis cell division take place in organism. Meiosis कहाँ पे होता है? What is formed from the daughter cell in it. Daughter cell में इसमें क्या प्रोड्यूस होता है? Meiosis cell division take place only in specific cell reproductive organ और टिश्यू। तो इस वर्ड को याद कर लीजिए कि मियोसिस जो है वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और टिश्यू में होता है, स्पेशल सेल है। As a result only gametes are formed in this process. और इस रिजल्ट में इसके डॉटर में क्या प्रोड्यूस होता है? गैमेट्स प्रोड्यूस होते हैं, गैमेट सेल प्रोड्यूस होते हैं। और नंबर में कितने होते हैं? हाफ होते हैं, ठीक है। The process result in four daughter cell, four daughter cells that are haploid, which means contain half number of chromosome. Haploid का मतलब होता है हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम। वो कितना होता है? डिप्लॉइड था। डिप्लॉइड से हैप्लॉइड बन जाता है of the diploid parent cell. Parent cell diploid होता है तो उसके हाफ होते हैं हैप्लॉइड। तो ये हो गया आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर। कॉन्सेप्ट मैंने वहां पे समझा दिया था आपको, अब आंसर समझ में आ गया, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। A human cell has 46 chromosome in it. आप सबको पता है कि ह्यूमन में 46 क्रोमोसोम होते हैं, भाई आप लोग मेरे स्टूडेंट हैं, आपको पता ही होगा। What will be the number of chromosome in its daughter cell? तो उसके डॉटर सेल में कितने क्रोमोसोम होंगे? If it undergo through meiosis cell process. अगर वो मियोसिस के प्रोसेस से गुजरता है cell devision तो कितने होंगे? बहुत इजी, आप बता दोगे कि the number of chromosome is reduce 46 to 23 during the process of meiosis. थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ। यहाँ पे लिखा है कि नॉर्मल हमारे जो क्रोमोसोम होते हैं 46 या इन ब्रैकेट में 23 पेयर, तो या तो 23 पेयर लिख दो या 46 लिख दो, घटकर कितने हो जाते हैं? 23 हो जाते हैं, इसके आधे रह जाते हैं। 46 थे, 46 का कितना बचता है? 23 बचता है मियोसिस में। Because they have only half of the total chromosome in somatic cell that are termed haploid. Somatic cell जो हमारे रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं बेटा, जो मेल होते हैं उसमें स्पर्म, स्पर्म कहते हैं, फीमेल्स में ओवा या एग सेल्स कहते हैं, दैट आर टर्म्ड, इसको हम हैप्लॉइड्स भी कहते हैं। तो ये आपका हो गया आंसर, ठीक है। और वन वर्ड में आए तो आप 23 क्रोमोसोम लिख सकते हैं आंसर, अगर वन वर्ड में पूछा जाए।
What is the cell division? यहाँ आपको cell devision की डेफिनेशन लिखनी है। तो the process by which a cell divide into two और मोर न्यू सेल्स, वो प्रोसेस जिसमें सेल दो या दो से ज़्यादा सेल्स में डिवाइड हो जाता है क्या कहलाता है? Cell devision. ठीक है, cell division happen when a parent cell divide into two more cell called daughter cell. तो ये कब होता है cell devision? जब पेरेंट सेल दो या दो से ज़्यादा सेल्स में डिवाइड होता है तब ये cell devision का प्रोसेस होता है। तो बहुत ही छोटे क्वेश्चन पूछे हैं, लेकिन जो टॉपिक पढ़ाया है बहुत इंटरेस्टिंग है, तो आपको इस चीज़ को पढ़ना चाहिए और समझना चाहिए। और अगर आपको आगे science लेनी है तो बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ना चाहिए। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो आप। यहाँ पे हमारी इस वीक की science की ये वर्कशीट भी हमने सॉल्व कर ली। आपको समझ में आ गया होगा concept, fundamental unit of life आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी अपरेटस। अगर आपको समझ में आया है, थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जिससे आपके और भी जो फ्रेंड्स हैं वो पढ़ सकें। और आपके लिए गुड न्यूज़ है कि वीकेंड में आपके लिए class 9th और class 10th दोनों के लिए स्पेशल क्लास अपलोड की जाएंगी science की। और उसमें आपका जो चैप्टर फर्स्ट टर्म का है, फर्स्ट टर्म नहीं, ऑल ओवर सिलेबस में जो फर्स्ट चैप्टर है उसको, उसका मैं पूरा एनसीईआरटी से पढ़ा के आपको अपलोड करूंगी, तो आप एक्टिव रहें। देखिए, मैंने आपसे एक चीज़ पूछा था कि आपको क्या बनना है, उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला मुझे, और मैं जानती हूँ कि आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत स्मार्ट हैं। तो आज आपको दूसरा टास्क है, क्योंकि ये टास्क आपको पढ़ाई में भी हेल्प करेंगे। दूसरा आपको क्वेश्चन का आंसर ये देना है, व्हाट्स योर हॉबी, आपकी हॉबी क्या है रादर देन study. देखिए, पढ़ाई तो हम सबको करना है और सब पढ़ाई करते भी हैं, लेकिन पढ़ाई के साथ में वो कौन सी हॉबी है जो आपको एनर्जेटिक करती है, हैप्पी करती है। जैसे कुछ लोगों को क्रिकेट खेल के बहुत मज़ा आता है और वो रिफ्रेश हो जाते हैं। कुछ लोगों को क्या होता है, कुछ आर्ट का ड्राइंग करके मज़ा आता है, किसी को सिंगिंग करके रिफ्रेशिंग फील होता है, किसी को डांसिंग करके। तो जो आपकी एक यूनिक हॉबी है वो आपको कमेंट में बताना है, क्योंकि उस हॉबी को आप अपना टारगेट अचीव करने में, जो भी बनना है वो बनने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। लाइक जब मैं आपकी एज की थी, मैं नाइन्थ टेंथ में हुआ करती थी, मैं स्कूल में हुआ करती थी, तो मुझे लिखना बहुत पसंद था, लाइक पोइट्री, स्टोरी, ठीक है, और परफॉर्म करना पसंद था, स्टेज पे बोलना, डिबेट वगैरह करना बहुत पसंद था। और ये जो मेरी हॉबी थी इसने मुझे हमेशा हेल्प किया स्कूल में, कॉलेज में, ठीक है, जॉब में। और मैं हमेशा लिखती थी क्योंकि वो चीज़ हमें मोटिवेशन देता है, पॉजिटिविटी देता है। तो आपकी जो हॉबी है वो कमेंट बॉक्स में बताएं, कोई क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, वो कमेंट बॉक्स में बताएं। और चैनल में कुछ बच्चों को ब्लर आता है अगर वीडियो, तो वहाँ पे 3 डॉट होता है आपके वीडियो पे, उस पर क्लिक करें, वहाँ पे होता है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन को आप या उसकी जो सेटिंग होती है उसे अपना हाईएस्ट रेजोल्यूशन पे सेट कर लें, ठीक है। और भी अपना ध्यान रखें, फैमिली का ध्यान रखें, पढ़ते रहें। Bye bye, take care.